एशिया कप 2023 के लिए पाकिस्तान नहीं जाएंगे जैशा ऐसा उन्होंने खुद किया है कनफर्म पूरी रिपोर्ट जानने के लिए विडियो को आखरी तक जरूर देखिएगा हलो एंड वेलकम मैं आपके साथ गरिमा और आप देख रहे हैं स्पोर्टस पैट दरासल एशिया कप 2023 की होस्टिंग को लेकर चल रहा विवादब खत्म हो गया है दर्बन में हुई बैठक के बाद PCB ने हाइब्रिड मॉडल के तहट खेलने पर सहमती जता दी है इस बीच पाकिस्तानी मीडिया में कुछ ऐसी खबरे छपी जिनमें कहा गया कि BCCI सचीफ जैशा एशिया कप 2023 के दौरान पाकिस्तान का दौरा करेंगे हलाकि जैशा ने खुद इस खबर को इनकार किया है जैशा ने बताया मैं किसी भी बात पर सहमत नहीं हूँ ये गलत तरीके से संचार किया गया है जान बूच कर या शरारत वर्ष किया गया है मैं पाकिस्तान का कोई दौरा नहीं करूंगा BCCI सचीव शा और PCB चीफ जका अश्रफ ने दर्बन में चल रही ICC बैठक में मुलाकात की जहां दोनों ने एशिया का पर 50 ओवर के वर्ल कपड चर्चा की पाकिस्तानी मीडिया में ये रिपोर्ट किया जा रहा है कि शा ने एशिया का मुकाबलों के लिए पाकिस्तान आने के अश्रफ के नमंतरन को सुईकार कर लिया है जो की पूरी तरह से गलत है ICC में BCCI के CEC Representative अरुन धुमाल ने भी इस बात से इंकार किया है कि शा या BCCI से कोई भी पाकिस्तान की यात्रा करेगा अरुन ने एक रिपोर्ट में कहा जो भी खबरे हैं वो पूरी तरह से जूटी है आपको बता दे कि एशिया का टोना मैंट के लिए PCB और BCCI में हाइब्रिड सिस्टम को लेकर सहमती बन गई है इस हाइब्रिड मॉडल के तहट पाकिस्तान 4 मैचों की होस्टिंग करेगा जब की श्री लंका सभी नौक आउट और फाइनल सहित 9 मैचों की होस्टिंग करेगा इस व्यवस्था में भी कोई बदलाग नहीं हुआ है अब आपके इस पूरी खबर पर क्या राय है हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं